गुड मॉर्निंग गाइस, सभी का स्वागत है करंट अवेयर यूट्यूब चैनल में। तो आज है 23 अगस्त और 23 अगस्त के सभी इंपॉर्टेंट करंट अफेयर क्वेश्चन आज हम इस वीडियो में देखेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं अपने फर्स्ट क्वेश्चन के साथ। तो फर्स्ट क्वेश्चन क्या है? हाल ही में विश्व वरिष्ठ नागरिक दिवस कब मनाया गया है? विश्व वरिष्ठ नागरिक दिवस तो अभी 21 अगस्त को विश्व वरिष्ठ नागरिक दिवस मनाया गया। तो इसका आंसर क्या होगा? बी, विश्व वरिष्ठ नागरिक दिवस 21 अगस्त को मनाया जाता है। ठीक है, इसे इंग्लिश में कहते हैं वर्ल्ड सीनियर सिटीजन डे। ठीक है, अभी ये क्यों मनाया जाता है? जैसे जैसे उम्र बढ़ती है वैसे वैसे जो प्रॉब्लम्स बढ़ती है, लाइक हो गई बीमारियां हो गई या फिर जो कोई भी अन्य प्रॉब्लम हो उसके बारे में जागृति फैलाने के लिए इसको मनाया जाता है। ठीक है, 21 अगस्त को एक और इम्पोर्टेंट डे मनाया जाता है, आतंकवाद पीड़ितों को याद करने के लिए दिन मनाया जाता है। ठीक है, क्या आतंकवाद की जो पीड़ित है उनको याद करने के लिए 21 अगस्त को दिन मनाया जाता है। तो दो दिन मनाया जाता है 21 अगस्त को। पहला तो विश्व वरिष्ठ नागरिक दिवस मनाया जाता है और दूसरा मनाया जाता है आतंकवाद पीड़ितों को याद करने के लिए दिन मनाया जाता है। ठीक है, तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? हाल ही में डकर फ्रांसिस्को असू कौन डकर फ्रांसिस्को असू को किस देश का प्रधानमंत्री चुना गया है? डकर फ्रांसिस्को असू, अब ये इक्वेटोरियल गिनी, ठीक है, इक्वेटोरियल गिनी के प्रधानमंत्री चुने गए। ठीक है, इक्वेटोरियल गिनी। अब ये कंट्री का नाम थोड़ा ऑड लगता होगा सुनने के लिए, लेकिन ये है एक अफ्रीकन कंट्री। कौन है? अफ्रीकन कंट्री है इक्वेटोरियल गिनी, इसको ध्यान में रखना। इसकी इसकी कैपिटल है मलाबी और इसकी करेंसी है सेंट्रल सेंट्रल अफ्रीकन फ्रैंक। क्या है इसकी करेंसी? सेंट्रल अफ्रीकन फ्रैंक। ठीक है, तो चलते हुए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? हाल ही में आई ए डी बी, ठीक है, A D B plus I L O, A D B और I L O की रिपोर्ट के अनुसार 2020 में कितने मिलियन युवा नौकरी खो सकते हैं? तो अभी जो रिपोर्ट आई है एडीबी और आईएलओ के द्वारा, तो उसके अनुसार 6.1 मिलियन मतलब इकसठ लाख लोग, ठीक है, इकसठ लाख युवा क्या कर सकते हैं, अपनी नौकरी खो सकते हैं। ठीक है, अभी ये रिपोर्ट एडीबी और आईएलओ ने दी है। तो सबसे पहले हम एडीबी के बारे में देखेंगे। तो एडीबी मतलब एशियन डेवलपमेंट बैंक। इसकी स्थापना कब हुई थी? 1966 में। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे? इसका हेडक्वार्टर है मनीला में। और यहाँ के प्रेजेंट टाइम पे जो, और मनीला यहाँ पे क्वेश्चन बनता है, इसका हेडक्वार्टर मनीला में, तो मनीला कहाँ पे? मनीला है फिलीपींस में। ठीक है, यहाँ के प्रेसिडेंट कौन है? मस्कासु अस्कावा, इसको भी ध्यान में रखना। उसके बाद में हम ये आईएलओ, इसमें आईएलओ भी शामिल है, एडीबी और आईएलओ ने मिलकर ये रिपोर्ट बनाई है। ठीक है, तो आईएलओ, आईएलओ का लॉन्ग फॉर्म क्या है? इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन। क्या है?
इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन इसकी स्थापना कब हुई थी? 1919 में। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे? इसका हेडक्वार्टर है जेनेवा में, ठीक है, जेनेवा। जेनेवा में डब्ल्यू एच ओ का भी हेडक्वार्टर है। जेनेवा कहाँ पे आता है? जेनेवा आता है स्विट्जरलैंड में, ठीक है। और इसके प्रेजेंट टाइप हेड कौन है? आईएलओ के, इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन के गाय राइडर, ठीक है। तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? हाल ही में एनआरए के एनआरए, ठीक है, परीक्षा के स्कोर के आधार पर नौकरी प्रदान देने वाला देश कौन सा बना है? तो अभी एनआरए के आधार पर नौकरी देने वाला देश कौन सा बना है? तो अभी एनआरए के आधार पर मध्य प्रदेश राज्य जो है ये नौकरी देने वाला पहला राज्य बना है। तो इसका आंसर पहला राज्य बना है, ठीक है, सॉरी। अभी यहाँ पे एनआरए और सीईटी, ठीक है, ये दोनों काफ़ी टर्म, ये जो दोनों टर्म है एनआरए और सीईटी, एक काफ़ी दिनों से चर्चे में है। तो एनआरए मतलब क्या है? नेशनल रिक्रूटमेंट एजेंसी, ठीक है, क्या है इसका long form? National recruitment agency. ये एक नई एजेंसी नियुक्त की गई है सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा, जो कि अभी जितने भी सेंट्रल की एग्जाम्स होती है, लाइक आईबीपीएस हो गई, एसएससी हो गई, रेलवे बोर्ड की exam हो, कोई भी सेंट्रल लेवल की exam हो, अभी ये नेशनल रिक्रूट एजेंसी कंडक्ट करेगी। इसके लिए सीईटी, ठीक है, क्या सीईटी, कॉमन एलिजिबिलिटी टेस्ट, इसको देना पड़ेगा। सभी exam के लिए एक ही exam होगी, ठीक है। तो ये जो है एनआरए, इसको पहली बार राज्य में अप्लाई करने वाला मध्य प्रदेश बना है राज्य, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे भी बीजेपी की गवर्नमेंट है और सेंट्रल में भी बीजेपी की गवर्नमेंट है, ठीक है। तो इन्होंने क्या किया है कि ये जो रूल है सीईटी वाला, ये अपने मध्य प्रदेश राज्य में लगाया है, ठीक है। तो अभी हम यहाँ पे मध्य प्रदेश की बात कर रहे हैं, तो मध्य प्रदेश की कैपिटल क्या है? भोपाल। और भोपाल में एक ताल है, उसका नाम क्या है? भोजताल। उसके बाद में मध्य प्रदेश के सीएम कौन है? शिवराज सिंह चौहान। यहाँ के गवर्नर कौन है? आनंदीबेन पटेल। इससे पहले लालजी टंडन थे, उनका निधन हुआ है, तो इसकी वजह से आनंदीबेन पटेल यहाँ की गवर्नर बनी है। आनंदीबेन पटेल यूपी की भी गवर्नर है। उसके बाद में यहाँ पे एक और चीज़ याद में रखनी चाहिए, वो है नेशनल पार्क्स। मैं बार बार बताता हूँ, इंपॉर्टेंट नेशनल पार्क कौन से कौन से मध्य प्रदेश के? कान्हा है, माधवगढ़ है, पन्ना है, ठीक है, सतपुड़ा है, पेंच है। और पेंच नेशनल पार्क दो राज्यों में आता है, एक तो महाराष्ट्र में आता है और एक आता है मध्य प्रदेश में, ठीक है। तो चलते नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, हाल ही में गोपाल स्वामी कस्तूरी रंगन का निधन, वह कौन थे? गोपाल स्वामी कस्तूरी रंगन का निधन हुआ, वो कौन थे? तो एक क्रिकेटर थे, ठीक है। इसका आंसर क्या होगा? बी, क्रिकेटर थे गोपाल स्वामी कस्तूरी रंगन, ठीक है। तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? हाल ही में फर्टिलाइजर एसोसिएशन ऑफ इंडिया, क्या fertiliser fertiliser association of India का नया अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? तो अभी किशोर रंगुटा, इनको फर्टिलाइजर एसोसिएशन ऑफ इंडिया का क्या किया है अभी अध्यक्ष नियुक्त किया गया है, ठीक है। तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।